नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से। मेष राशि जनवरी, फरवरी, मार्च 2023, ये तीन बड़ी घटनाएं आपका इंतजार कर रही है। दोस्तों, हमारे इस चैनल पर मेष राशि वाले जातकों का स्वागत है। इस वीडियो में आपको बताएंगे कि मेष राशि वाले जातकों के लिए साल 2023 का जनवरी, फरवरी और मार्च का महीना कैसा रहेगा, यानी कि साल 2023 के ये आने वाले तीन महीनों का राशिफल हम मेष राशि के जातकों के लिए बताएंगे। साथ ही बताएंगे कि इन तीन महीनों में कौन सी बड़ी घटनाएं आपके जीवन में घटित होगी, किस प्रकार की परिस्थितियों का निर्माण होगा, साथ ही क्या उपाय करें ताकि आपको लाभ मिले, साथ ही किन राशि वालों से सावधान रहने की आवश्यकता है। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आप सभी दर्शकों को नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। मेष राशि वाले जातकों 2023 यानी कि जनवरी के महीने में केतु रात केहू केतु रात राहु ये तुला और मेष राशि में रहेंगे। सूर्य का परिवर्तन तो प्रत्येक महीने में होता है और यहाँ पर बुधादित्य राजयोग का निर्माण भी होगा जनवरी के महीने में। 17 जनवरी 2023 को यह मकर राशि से कुंभ राशि में शनिदेव का बड़ा परिवर्तन होगा। देवगुरु बृहस्पति भी मीन राशि में रहेंगे और इस गोचरी स्थितियों में यानी कि रहते हुए आगे बढ़ेंगे। और साथ ही साथ यहाँ पर ये बड़े ग्रह, ये जो ग्रह जिनका परिवर्तन यानी जो गोचरी स्थिति में है बड़े ग्रह हैं, इन्हीं के आधार पर हमने आपके लिए इन तीन महीनों का महत्वपूर्ण राशिफल तैयार किया है, यानी कि हम आपको बड़ी भविष्यवाणी भी करने जा रहे हैं। आइए जानते हैं कि आपका स्वास्थ्य कैसे रहेगा और आइए जानते हैं कि आपका व्यापार कैसे रहेगा। आइए जानते हैं मेष राशि के कि आपका दाम्पत्य जीवन, लव लाइफ, स्वास्थ्य, एजुकेशन, स्वच्छ स्वास्थ्य कैसा रहेगा। तो देखिए, सबसे पहले स्वास्थ्य के मामले में बात करें तो देखिए स्वास्थ्य संबंधी प्रॉब्लम आ सकती है। यहाँ पर जैसे ही शनिदेव का परिवर्तन होगा तो स्वास्थ्य में अब सुधार भी होगा और खासकर देखा जाए तो स्वास्थ्य संबंधित समस्याएं आपको 17 जनवरी से लेकर मार्च तक का समय आपके लिए बहुत बेहतर होगा, लेकिन 17 जनवरी से पहले थोड़ा ध्यान देना होगा अपने स्वास्थ्य का। हालांकि थोड़ा सा यहाँ पर मार्च के महीने में 1 मार्च से 20 मार्च यानी 20 तारीख तक स्किन से बचने की आवश्यकता होगी, बाकी उसे कोई खास दिक्कत नहीं। लेकिन फिर भी इसमें भागदौड़ ना करें, किसी के कहने पर कहीं पर भी धन इन्वेस्ट ना करें और गाड़ी वाहन का प्रयोग कम करें। आपके दैनिक दिनचर्या में कुछ बड़े परिवर्तन भी देखने को मिल सकते हैं। आय में कुछ खर्चे यानी जो आय तो बढ़ेगी लेकिन खर्चे भी बढ़ेंगे। कुछ ज़रूरत से ज़्यादा आपको कई महत्वपूर्ण परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है।
सत्य विरोधी गतिविधियों से भी सावधानी बरतें। किसी के बहकावे में आकर किसी के यानी कि कहने पर कहीं पर भी धन इन्वेस्ट ना करें। अपने कार्यों पर विशेष रूप से ध्यान रखें और कुछ अधूरे कार्य अगर अभी तक नहीं बन पा रहे थे तो उन्हें पूरा करने का प्रयास करें। मनचाही सफलताएं अगर प्राप्त करना चाहते हैं, मनचाही अगर कोई उपलब्धियां प्राप्त करना चाहते हैं तो इन चीज़ों पर भी आपको विशेष रूप से ध्यान देना होगा। लगातार कार्यों पर भी विशेष रूप से आपको यानी कि ध्यान देना होगा। और कोई भी कार्य अगर अधूरा था, कोई भी कार्य अगर पेंडिंग है तो उसे पूरा करने का प्रयास करेंगे, लेकिन भागदौड़ बनी रहेगी, मेहनत ज़्यादा, परिश्रम ज़्यादा करना पड़ेगा। जनवरी, फरवरी, मार्च का महीना आपके कई कार्यों पर बदलाव भी लेकर आएगा। बड़े दिनचर्या में बदलाव आएंगे। हालांकि शुभ मंगल कार्य, धार्मिक कार्यक्रमों का आयोजन होगा। शादी विवाह के बंधन में बंधेंगे जिन जातकों का शादी तय है या फिर नए रिश्ते आएंगे और माता पिता का साथ मिलेगा। स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां खत्म होंगी। अच्छे कार्यों के लिए जाने जाएंगे। महत्वपूर्ण सफलता मिलने से भी मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। लगातार अधूरे कार्य आसानी से पूरे होंगे। कुछ महत्वपूर्ण सफलताएं मिलने से मन अच्छा रहेगा। अगर किसी प्रकार कोई समस्याएं थी, परेशानियां थी, वो दूर होंगी। तो आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे, आमदनी में कुछ परिवर्तन भी दिखेंगे। और अभी तक अगर घर परिवार में कुछ पेंडिंग काम था या फिर बिजनेस व्यापार में उसे पूरा करेंगे। आज आपके घर में धर्म कर्म के से रिलेटेड काम होंगे, यात्राएं हो सकती हैं, लंबी दूरी की यात्राएं होंगी। आज किसी की मदद कर यानी कि आपको इन तीन महीनों में मदद करेंगे। जनवरी, फरवरी और मार्च के महीने में आप किसी की हेल्प करेंगे या किसी की हेल्प की ज़रूरत पड़ सकती है। फरवरी के महीने में आप किसी नए कार्य का आरंभ कर सकते हैं। मार्च के महीने में आपके दिनचर्या में परिवर्तन भी दिखेगा। साथ ही साथ बता दें कि विदेश की यात्राएं होंगी। मार्च के महीने में विदेश की यात्रा हो सकती है। जनवरी के महीने में आपको कोई बड़ी खुशखबरी प्राप्त होगी, कोई महत्वपूर्ण यानी लाभ भी मिलेंगे। कुछ अच्छे कार्यों में सफलता, लेकिन बड़ी घटनाएं जो आपके साथ होगी इनका भी आपको ख्याल रखना होगा। जैसे कि अगर आप किसी से विवाद करते हैं तो परेशानियां कोर्ट कचहरी तक बढ़ सकती है, इसलिए थोड़ी स्थितियों को संभालें। जीवन साथी से तालमेल बेहतर बना के चले, वरना मनमुटाव की स्थिति बनेगी। संतान की ओर से भी कुछ नाराजगी झेलनी पड़ सकती है। फरवरी के महीने में आपको किसी भी प्रतिद्वंदियों का सामना करना पड़ सकता है। मेहनत ज़्यादा, परिश्रम ज़्यादा करना पड़ेगा, भागदौड़ ज़्यादा करनी पड़ेगी। कुछ ऐसे कार्य जो काफ़ी समय से पेंडिंग कार्य थे उन्हें भी पूरा करने का प्रयास करेंगे। महत्वपूर्ण सफलता मिलने का भी प्रयास करेंगे। अधूरे कार्य आसानी से पूरा करने का प्रयास करेंगे। तो कार्यों को में बेहतर लाने के लिए और प्रसिद्धि प्राप्त करने के लिए अधिक से अधिक आपको प्रयास भी करना होगा। मनचाही सफलताएं अगर प्राप्त करना चाहते हैं तो प्रत्येक कार्यों को भी आसानी से पूरा करें, क्योंकि अभी तक अगर कोई कोई कार्य रुका हुआ था, पेंडिंग था, तो उसे भी पूरा करने का प्रयास करेंगे। अच्छे कार्यों में उपलब्धियां प्राप्त होंगी। खासकर आपकी लव लाइफ यानी इन तीन महीनों में अच्छी रहेगी। प्रेम जीवन में खुशियाँ बरसेंगी, एक दूसरे का सपोर्ट मिलेगा, साथ मिलेगा।
और अगर नहीं बन पा रहे थे कार्य, नहीं कोई यानी कि अधूरे थे, पेंडिंग थे, तो उसे पूरा कर सकते हैं। खासकर जनवरी से लेकर मार्च तक का महीना आपके लिए कई बड़े परिवर्तन के योग बनेंगे। साथ ही साथ गाड़ी वाहन का प्रयोग कम करें, वरना दुर्घटनाएं हो सकती है। और लॉटरी सट्टा में ज़्यादा पैसे निवेश ना करें, वरना पैसे डूब सकते हैं, यानी कि यानी कि फंस सकते हैं। हमने पहले ही कहा कि ये तीन बड़ी घटनाएं आपका इंतजार कर रही है, आपके साथ हर हाल में होकर रहेगी। तो ये तीन घटनाएं आपका यानी कि आपको सावधानी बरतनी है। गाड़ी वाहन विवादों से दूरी बनाए रखना है, लेन देन किसी के साथ ना करें, अजनबी लोगों से दूरी बनाए रखें। अजनबी लोग जो काफ़ी यानी कि अपरिचित हैं, उनके साथ पैसे का लेन देन ना करें। और ख़ासकर बता दें कि अगर यात्रा करते हैं तो अपनी कीमती चीज़ की देखरेख जरूर करें, वरना चोरी होने का, खोने का भी डर बना रहेगा। दैनिक दिनचर्या में परिवर्तन आएगा, कुछ अच्छे अवसर तो प्राप्त होंगे, लेकिन बड़े परिवर्तन के योग भी बन रहे हैं। खासकर कुछ ऐसे कार्य जो काफ़ी समय से अधूरे थे, पेंडिंग थे, उन्हें भी पूरा करने का प्रयास करेंगे, महत्वपूर्ण सफलताएं मिलेंगी, नए कार्यों में उपलब्धियां भी प्राप्त होंगी। तो आमदनी के स्रोत को बढ़ाना है, अगर बेहतर स्थितियों को लाना है तो आपको इन बड़ी घटनाओं से बचना होगा, पहले से सावधानी बरतनी होगी। और ख़ासकर यानी कि नए गाड़ी वाहन की सुख सुविधा अगर प्राप्त करना चाहते हैं तो धन ज़्यादा खर्च करने पड़ेंगे। हालांकि बेवजह फालतू पैसे खर्च ना करें, इन्वेस्ट ना करें। बैंक के क्षेत्र में कोई लोन वगैरह अगर कोई मंजूर होना था तो अचानक उसमें रुकावटों का सामना भी करना पड़ेगा। उपाय की बात करें तो इन तीन महीनों में आपको यानी कि ज़्यादा कुछ नहीं करना है। आपको विष्णु यानी कि इसमें मंगल देव यानी चूँकि मंगल यानी ग्रह की पूजा आराधना कर सकते हैं, या फिर आप चाहें तो हनुमान जी की आराधना कर सकते हैं। हनुमान जी की आराधना करें, उन्हें लड्डू और लाल मसूर वगैरह चढ़ा सकते हैं और यथा संभव किसी गरीब निर्धन को दान कर सकते हैं, जिससे आपको अधिक से अधिक फ़ायदा और लाभ होगा। तो ये था आपके लिए राशिफल यानी कि जनवरी, फरवरी और मार्च 2023 का राशिफल। यानी कि ये तीन महीने बहुत ही विशेष रहेंगे, बहुत ही लाभकारी रहेंगे, बहुत ही अच्छे अवसर आपको प्रदान करेंगे, इससे आपको सफलताएं मिलेंगी, लाभ के योग मिलेंगे। तो दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय शनिदेव।